कॉंग्रेस के प्रदेश महासचिव शिल्पी अरोडा ने किया प्रेस कॉंफरेंस नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर दिल्ली में चल रहे लगातार विरोध प्रदर्शन को लेकर कॉंग्रेस के प्रदेश महासचिव शिल्पी अरोडा ने एक प्रेस कॉंफरेंस करते जाने की राजनीती कर रही है। जब उन्होंने देखा कि पूरे देश में मंदिल पे कोई नहीं हुआ 370 पर कोई विवाद नहीं हुआ, उन्होंने एक विवाद क्रियेट किया, जिससे कि भाई-भाई आपस में डड़ सके, आपस में डिफरेंस आ सके, और NPR में किसने फॉर्म की बात करी थी, कि पिता के डेट अब बर्थ कितने लोगों को पता है, बहुत सारे लोग हैं, जिनक उन्हें से उपर पहुंच चुका है, पेट्रोल, डीजर के दाम इतने बढ़ चुके हैं, इन मुद्नों से जन्ता का ध्यान दूसरी तरफ आकर्शित करने के लिए, इस तरीके के जो बिल्कुल एर्रेलिवेंट मुद्धे हैं, उस पे करा जाता है, डर लगता है इस सरकार को दिल्ली के एक शेत्र में जाने से पाकिस्तान जा सकते हैं, बिना हुलाय है, मोदी जी, महां जाकर शॉल भी दे सकते हैं, और बिर्यानी भी खा सकते हैं, लेकिन दिल्ली के एक शेत्र में जाने में उनको डर लगता है, और वो भी महिलाओं से, उसकी उपर इस तरीके की नहीं है ना वो किसी और के आगे तो प्रदर्शन नहीं करेंगे ना वो जाकर पाकिसान बंगलादेश या भुडान में तो प्रदर्शन नहीं करेंगे सबको अपनी बात रखने का हग है सरकार के किसी प्रतिमिदी को महां जाकर उनसे बात चीत करनी चाहिए और अपना मुझाना चाहिए जिसे की वो धरना खतम हूँ